जिस प्रदेश की जनता की आप बात कर रहे हैं, जब हम चुनाव में या अदरवाइज भी उनके बीच जाते हैं तो वो आपसे जुड़े दो तीन सवाल बार बार पूछते हैं और मेरी बड़ी क्वेरी है कि आप बता दें। What was the political arrangement in 2018? क्या आपको Rahul Gandhi ने ये प्रॉमिस किया था कि मध्य प्रदेश जीतेंगे तो आप CM बनेंगे? क्या आपको प्रदेश अध्यक्ष बनने को कहा गया था लेकिन आपने इससे नानुकुर की, क्योंकि आपका विरोधी खेमा उस समय का यही कहता है उनसे तो कहा गया था प्रदेश अध्यक्ष बनो, नहीं बने तो फिर इलेक्शन कैंपेन कमेटी में इनको डाला गया।
देखिए, मैंने आपको पहले भी कहा है, मैं अपने अतीत में नहीं जाना चाहता।
पर जनता ये जानना चाहेगी ना,
दोनों प्रश्न का उत्तर है नहीं।
कोई प्रॉमिस नहीं किया गया था आपको। तो दूसरा सवाल फिर ये पूछते हैं कि फिर ये खफा क्यों थे?
ये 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 कहा गया था, अब उसमें मैं नहीं जाना चाहता। बहुत चीजें कही गई थी,
मंत्री जी, मैं यहाँ नागरिकों की नुमाइंदगी कर रहा हूं, आप हमारे देश की सरकार के मंत्री हैं, आप बताएँगे नहीं तो फिर ये कंस्पिरेसी थ्योरीज चलती रहेंगी।
मालूम है, मालूम, पर मैं उसमें नहीं जा, मैं, मैं, मैं उसमें नहीं जाना चाहता। मैं, मैं उसमें, मैं उसमें नहीं जाना चाहता।
आपके अभिन्न मित्र का ये बयान है जी।
आपने मुझे पूछा खफा क्यों, और ये आपका बिल्कुल सही प्रश्न है।
नहीं, कहा क्या गया था ये भी तो बता दीजिए, हमें ये जानने का हक है कि सत्ता के गर्भगृह में क्या विस्पर्स होती हैं।
बिल्कुल, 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 बिल, बिल्कुल, बिल्कुल, मैं आपको मैं आपको कहूँगा, जैसे मैंने आपको कहा, हर मंच से यह कहा गया था, राजस्थान में भी और मध्य प्रदेश में भी, एक तरफ अनुभव और एक तरफ ऊर्जा, इन दोनों में से ही एक। आप समझ गए मैं क्या कह रहा हूं?
जी।
ठीक है, नतीजे आ गए। अब सौरभ जी ने एक प्रतिशत योगदान दिया या सौरभ जी ने पचास प्रतिशत योगदान दिया, वो छोड़िए आप। मैं पार्टी का कार्यकर्ता था वहां, मैं पार्टी का कार्यकर्ता हूं यहां। जो भी निर्णय लिया जाएगा उस निर्णय का पालन करना मेरा धर्म है। कहा गया कि हम सौरभ जी को बना रहे हैं, मैंने कहा बिल्कुल सही। तो कहा गया कोई प्रॉब्लम नहीं, मैंने कहा नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं। मैंने कहा अभी जाके मैं अनाउंस कर लूंगा, मैं अनाउंस करूंगा। और मैंने कहा मुझे इससे कोई मोह नहीं है, आपका निर्णय है, जो भी आप निर्णय लो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। उसके बाद दिन प्रतिदिन जो व्यवहार किया गया और अंततः जो आपको भी याद है, प्रेस के मीडिया के सामने स्टेटमेंट दिया गया कि सौरभ जी सड़क पे आ जाए, मैं देख लूंगा उनको।
उसके पहले आपने 8 मार्च को सोनिया गांधी जी से मिलने की कोशिश की थी, उसके बाद नहीं हो पाई मुलाकात, क्या बातचीत हुई?
उसके बाद हो गई, मैंने बोला मैं सब कुछ सहूंगा, पर मैं असम्मानित होना मैं नहीं सहूंगा।
क्या कहा सोनिया गांधी ने?
अब उसमें मैं नहीं जाना चाहता, जो भी कहा हो नहीं कहा हो, पर मैंने आपको पहले ही इस इंटरव्यू में कहा था कि मैं अपने सम्मान के साथ कॉम्प्रोमाइज करने के लिए अपने जिंदगी में तैयार नहीं हूं।
सो बिफोर
मुझे ये, मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे कुछ मत दो आप, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं।